हेलो फ्रेंट्स गूर्णिंग आज की इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं सरीफा की सरीफा कितना अच्छा फल है और कौन-कौन से केमिकल पाया जाते हैं और किस बिमारियों में एकदम लाफ प्रद है आज के पूरे वीडियो में यही देख लेते हैं दिखें जो सरीफा दूसरे कुशिगा से ठीक इसी तरीके से अरेंज होती है और खास बात क्या है कि जैसे शरीफा उपर से हलका सा कठोर है और अंदर से एकदम सौप्ट होता है मुलायम होता है ठीक उसी तरीके से शरीर की भी वेवस्था होती है यानि काफी मैश करता है शरीफा शरीर के इस जूल है कार्बोहार्डेट्स तेज़ दसमेलों छह चार ग्राम है अब डाइटरी फाइबर्स कितना है फोर पॉइंट फोर ग्राम है तो दिखें इनर्जी का भरपूर श्रोत है इनर्जी इच फ्रूट्स है शरीफ है तो इसको आप सुबह यूज करें खाली पेट यूज क करें कोई भी फल का तरीका है यह कि आप खाली पेट खाएं तो ज़्यादा अच्छे से काम करता है फैट कि अगर बात किया जाए तो 0.29 ग्राम है और प्रोटीन कितना है 2.06 ग्राम है तो जो शरीफा है इसको आप सुबह से ले करके बारत तीन बज़े तक यूज कर सकते ह दिन में ही यूज करें साम को यूज ना करें सोते समय यूज ना करें और खाली पेट खाएं किसी भी फ्रूट्स खाने का ही तरीका होता है कि आप उसको अगर खाली पेट यूज करेंगे तो उसके फूट सप्लिमेंट आपको बहुत अच्छे से मिलेंगे तो इस तरह से स प्रचुर मात्रा में और मिनरल भी तो मिनरल और जिन जिन बिटामिन की सरीर को जरूरत पड़ती है वो सभी बिटामिन हैं सरीफा के अंदर इसको आप रेगुलर यूज करें जब भी मिल रहा है तब आप उसको यूज करें कोई भी मौसमी फाल हमेशा सेवन करते रहें और विटामिन B5, 0.226 mg है और विटामिन B6, 0.2 mg है और फोलेट 14 mg है और विटामिन C, 0.08 mg है तो इस तरह से यह जो सरीफा है इसका यूज किनकिन बिमारियों में किया जा सकता है आगे की स्लाइट्स में है तो दिखिए जो सरीफा है उसको जो अंदर का जो सीड है उसको नखा है सीड के अलामा भी जो भी गुदा वाला पोर्शन है उसको खा जाए तो दिखिए कि जो कैलसियम है 14 mg है आयरन 0.6 mg है और मेगनिसियम 21 mg है जबकि मेगनिस कितना है 0.42 mg है तो मिनरल और विटामिन का भरपूर स्रोथ है शरीफा आपकी कई बिमारियों से आपको निजात दिलाएगा और स्वस्त बनाएगा तो आप इस तरह से इसके केमिकल्स है और दिखिए इसके अंदर अगर आप सीड को निगल जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी घबराने की कोई बात नहीं है कुछ बिसेस नहीं होगा इपास हो जाएगा इस टूल के साथ ना फास्पोरस के अगर बात किया तो 32 मिली ग्राम है और पोटेसियम 247 मिली ग्राम है और सोडियम 9 मिली ग्राम है तो इस तरह से देखा जाए तो जिंक की अगर मात्रा देखा जाए तो 0.1 मिली ग्राम है तो दिखे जिंक भी है सोडियम है प यूज जरूर करें और नार्मली होता क्या है कि अगर यही सब मेडिसीनल कंपोनेंट अगर कैपसूल के फार में आ जाए पैक डा जाए तो उसको बहुत आसानी से यूज करते हैं लेकिन नेचुरल तरीके से लोग कम ध्यान देते हैं तो दिखे सरीफा पोटैसियम और मैगनीसियम का एक अच्छा स्रोथ होता है जो ब्लड प्रेसर को कंट्रोल में रखता है जिन लोगों का ब्लड प्रेसर घड़ता बढ़ता रहता है उन्हें सरीफा जरूर खाना चाहिए तो दिखें, potassium और magnesium जो blood pressure है उसको control में करते रहते हैं तो आप इसका अगर use करते रहते हैं तो body के अंदर sodium, potassium, magnesium और जितने भी mineral vitamins हैं सब प्रचुर मात्रा में रहेंगे और शरीर ठीक से काम करता रहेगा और पाचन सक्ती बढ़ाने के अगर बात क्या जाए तो सरीफा में copper और fiber होता है जो पाचन सक्ती बढ़ाने के सांथी कब्ज से निजात दिलाता है धूप में सुखाय होए सरीफे को पीस कर इसका powder बनाकर पानी के सांथ लेने से डेया से आराम मिलता है और डेया ठीक हो जाती है क्योंकि डेया में बिसिकली जो भी mineral से लॉस हो जाते हैं तिसको खाने से पूरे mineral की भरपाई हो जाएगी उस जो intestine में जो cramping आती है जो मरोड आती है उसब भी नहीं होगा तो प्रिग्नेंसी के समय सरीफा खाने से ब्रून होने वाले बच्चे का या ब्रून का दिमाग नर्वस सिस्टम और इम्मिन सिस्टम मजबूत होता है इसके लामा इसके सेवन से मिस्केरेज होने की संभावना भी खत्म हो जाती है जिनको तीसरे महिने 500 में मिस्केरेज हो जाता है उनको भी प्रिग्नेंसी के समय सरीफा खाना चाहिए बच्चा जो है तेजवान होगा तेजश्वी होगा और मिस्केरेज की संभौना नहीं होगी तो इस तरह से pregnancy के दवरान आप इसका यूज़ करें और किसी भी तरीके से आप यूज़ करें एकदम स्वस्त हैं आप तो भी यूज़ करें क्योंकि स्वस्त रहने से अगर immunity strong रहेगी तो फर्दर दूसरी बिमारियां जो सरीर में आकर generate होती हैं उसम नहीं होगी तो इस तरह से उसे निजात मिल सकती हैं तो अगर आप स्वस्त नहीं हैं तो भी यूज़ करें अगर आप स्वस्त हैं तो बहुत अच्छी बात है तब भी इसका यूज़ करें तो इस तरह से सरीफे के अंदर काम की chemicals हैं जो कि आपको वजन भी बढ़ाने के लिए फायदे मंद होता है तो सरीफा उन लोगं के लिए फायदे मंद हो जो वजन बढ़ाने के चुक हैं नेमिज रूप से सरीफा में सहद मिलाकर इसका सेवन करने से वजन बढ़ाने में मदद मिलती है तैनि जिनका नार्मल वजन नहीं है हाइट से कम वजन है वो लोग सरीफे का यूज़ जरूर करें तो वजन बढ़ाने के लिए है यानि जिनका वजन ज्यादा है वो लोग सरीफे का वजन सरीफे को नखाएं अधर्वाइज वजन और बढ़ेगा तो और बढ़ेगा तो दिक्कते और बढ़ेंगी तिस तरह से जिनका वजन कम है वो लोग तो यूज़ करें लेकिन ज का ज्यादा है वो लोग नो यूज करें सरीफा में विटामिन B6 होता है जो रोगियों को अस्थमा के अटैक से बचाता है इसमें ब्रोकाइल इंफ्लमेशन ब्रॉंकियल इंफ्लमेशन से बचाने का गुण होता है इसमें मवजूद मैगनिसियम हार्ट कार्डियक अटैक से बचाया रखता है तो इसका जो मैगनिसियम है हार्ट को काडियक अटैक से बचाता है तो मैगनिसियम काफी काम का केमिकल्स होता है तो इस तरह से आप ने पूरा वीडियो देखा तो जानकारी अगर अच्छी लगी तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि नया वीडियो आपको मिलता रहे और निचुरल तरीके से बिमारियों को ठीक करने की जानकारी बढ़ती है तो सरीफे में बिटामिन ए प्रचुर मात्रा हम होता है जो तुचा को स्वस्त रखने में मददगार है इसके अलामा या बालों के लिए भी फायदेमंद है या तुचा पर आने वाले एजिंग के निसानों से भी बचाता है तो एजिंग को भी स्लो करता है सरीफा तो इ स्किन के लिए डाइजेशन के लिए